RAHUL GANDHI अपने ही बुने हुए जाल में फंसते जा रहे हैं। आज दिलीप मंडल ने एक बड़ी खबर, एक बड़ी खबर लिखी है और एक बड़ी बात कही। उन्होंने कहा है कि सोचिए, इस देश का एक जज, जो लोअर कोर्ट का जज हो, वो चाहे तो सरकार गिरा सकता है, वो चाहे तो चुनाव करवा दे, वो चाहे तो प्रधानमंत्री को नाप दे। क्या RAHUL GANDHI के साथ यही हो रहा है? और क्या ये सारे रास्ते RAHUL GANDHI ने नहीं बनाए थे? नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak। एक भाषण को लेकर गुजरात के लोअर कोर्ट ने RAHUL GANDHI को दो साल की सजा सुना दी। उसके बाद उनकी सदस्यता चली गई। दरअसल ये सारा खेल हुआ था जब laluyadav को जेल में डाल दिया गया था, उनके खिलाफ उनको सजा हो गई थी। उससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक कानून बना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दो साल से ज़्यादा या दो साल की सजा वाले किसी भी एमपी एमएलए की सदस्यता चली जाएगी और वो छह साल तक चुनाव नहीं लड़ेंगे। मैं थोड़ा आपको फ्लैशबैक में ले चलता हूं। इस देश में देश आज़ाद हुआ, संविधान लागू हुआ, एससी एसटी को रिजर्वेशन मिला। शुरुआत के चालीस साल तक आप देखेंगे, जब तक मान्यवर कांशीराम साहब राजनीति में नहीं आते हैं, कर्पूरी ठाकुर, laluyadav नहीं आते हैं, तब तक इस देश में सवर्ण समाज के लोग सीएम पीएम बनते थे, वही एसपीडीएम बनते थे। तब सब कुछ बढ़िया था, सतयुग था, त्रेता युग था। लेकिन वहीं से गलती हो गई। इन लोगों ने सोशल जस्टिस की बात कहनी शुरू कर दी और एससी एसटी के साथ, सोचिए उस समय लोग अपने नौकरों को चुनाव जिताते थे एससी एसटी सीट पर, रिजर्व सीट पर। इक्का दुक्का नेता थे जो बड़े स्तर पर थे, वो भी कांग्रेस के। बाबू जगजीवन राम, जिनको प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया गया, वो प्रधानमंत्री रहे, जबकि उनके खाते में भी बड़े काम हैं। बाबा साहब के साथ क्या हुआ आप सब जानते हैं। उसके बाद कांग्रेस के ही रहमो करम पर एससी एसटी के लोग नेता बनते थे, लेकिन उसके बाद पूरा खेल पलटना शुरू हो गया। एससी एसटी के लोग राजनीति में आने लगे और बिरानवे में तो पूरा खेल ही पलट गया जब मंडल कमीशन आया। लेकिन जैसे ही कर्पूरी ठाकुर, laluyadav, मान्यवर कांशीराम साहब और उधर बिहार में जो जगदेव प्रसाद थे और रामबरन यादव हो या रामस्वरूप वर्मा हो, सोनेलाल पटेल हो, ऐसे लोगों का उदय होता है, वहीं से मीडिया ने एक कहानी शुरू कर दी और मीडिया ने कहा कि राजनीति का अपराधीकरण हो रहा है, जबकि सच्चाई यह है कि राजनीति का पहले जातिकरण था और उसके बाद पैसाकरण शुरू हो गया। आज राजनीति का पैसाकरण हो चुका है और इसलिए बीजेपी और कांग्रेस आगे है। राजनीति का अपराधीकरण कभी नहीं हुआ, पहले राजनीति का जातिकरण था, उसके बाद जब जातिकरण से राजनीति निकला तो राजनीति का पैसाकरण हो गया, क्योंकि मान्यवर कांशीराम साहब ने नारा दिया था कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी।
laluyadav ने बिहार में रोटी पलट दी थी, लगातार सवर्ण समाज के लोग सीएम बन रहे थे। कर्पूरी ठाकुर के बाद laluyadav ने 3 टर्म चुनाव जीता। एक बड़ी घटना थी। इसी दौरान टीएन शेषन नाम का एक शख्स आता है और वो राजनीतिक सुधार, ट्रांसपेरेंसी के नाम पर laluyadav को हराने के लिए तमाम तिकड़में करता है। जैसे ही कोई दलित पिछड़ा आदिवासी सत्ता में आता है, तमाम इंस्टीट्यूशन ईमानदार हो जाते हैं। सोचिए, मायावती जब मुख्यमंत्री थी तो किस तरह से हाथी को ढकवा दिया गया था। आज 24/7 चुनाव होते रहता है, प्रचार चलते रहता है, कई चरणों में चुनाव होता है, जहां वोटिंग होती है, दूसरे क्षेत्र में प्रचार हो रहा होता है। तो ये लंबा बहस का केंद्र है, लेकिन एक बिल, एक सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक कानून बना दिया और वो कानून था कि अगर किसी नेता को, किसी विधायक को सजा होती है तो वो 6 साल तक चुनाव नहीं लड़ पाएगा, 2 साल की सजा हो या उससे ज़्यादा। आप सोचिए भारत की न्याय प्रक्रिया क्या कहती है। भारत की न्याय प्रक्रिया कहती है कि अगर लोअर कोर्ट से किसी को दोषी साबित हो गया है तो भी उसको मौका है हाई कोर्ट जाने का, सुप्रीम कोर्ट जाने का। हो सकता है वो हाई कोर्ट से बरी हो जाए, हो सकता है वो सुप्रीम कोर्ट से बरी हो जाए, लेकिन नहीं, सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के बाद, लोअर कोर्ट के फैसले के बाद, अब मान लीजिए, मान लीजिए कि इस देश में कोई शख्स प्रधानमंत्री बना हो और उसके पास बहुमत से एक ज्यादा सीट हो, एक सीट ज्यादा, मतलब बहुमत के लिए एक सीट हो। इस देश में एक सांसद ने भी सरकारें गिराई है, अटल बिहारी वाजपेयी की। मान लीजिए 220 पर किसी को बहुमत हो और उसके पास 221 सीट हो, अगर किसी लोअर कोर्ट ने एक विधायक को सजा दे दी तो वो सरकार गिर जाएगी। मान लीजिए कोई प्रधानमंत्री हो और दो सौ दो, मतलब उसको बहुमत से एक ज्यादा सीट हो और एक को सजा हो गई तो वो सरकार गिर जाएगी, दोबारा चुनाव करवाना पड़ेगा। और मान लीजिए किसी लोअर कोर्ट ने प्रधानमंत्री को सजा दे दी, और आप सब जानते हैं इस देश में लोअर कोर्ट को मैनेज करना कोई बहुत कठिन काम है, संभव ही नहीं। अभी तो एक जज साहब की नौकरी इसलिए चली गई, बर्खास्त इसलिए हो गए कि वो विदेश में परिवार के साथ गुलछर्रे उड़ा रहे थे और बिल कोई और भर रहा था। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये अरोड़ा साहब जज थे जिनको दिल्ली हाई कोर्ट ने बर्खास्त कर दिया। तो सोचिए कोलेजियम वाले जज हैं, लेकिन वही ट्विस्ट आया, laluyadav इसके पहले विक्टिम बने। आज कांग्रेस छाती पीट रही है, RAHUL GANDHI ईमानदारी का तमगा लेके घूम रहे हैं। हो सकते हैं वो ईमानदार हैं, परिस्थितियां बदलती रहती हैं, आज तो नरेंद्र मोदी की एक किताब आ गई है, गुजरात संघर्ष, उसमें उन्होंने पूरी कहानी बताई है इमरजेंसी की, कि कैसे जॉर्ज फर्नांडिस ने आरएसएस को कहा था कि हथियार उठा लीजिए, तो आरएसएस ने मना कर दिया। मैं सिर्फ ये कहानी इसलिए सुना रहा हूं कि लोकतंत्र किसी की बपौती नहीं है, सरकारें आती जाती रहती हैं। कांग्रेस को भी यही लगता था, इंदिरा गांधी को भी यही लगता था। खुद नरेंद्र मोदी लिख रहे हैं कि तब मेरा नाम बदल दिया गया था, लोगों को लग गया था कि अब इंदिरा इस देश से कभी नहीं जाएंगी। क्या हुआ? इमरजेंसी लगाया, सत्ता से बाहर हो गई। आज बीजेपी के खिलाफ भी उसी तरह का माहौल है। 2024 में बीजेपी की हलक सूख रही है कि क्या होगा। यूपी में बीजेपी ने तय किया है कि सारे जिलाध्यक्षों को बदल देंगे, एससी एसटी ओबीसी को बनाएंगे। तो मैं वही आ रहा था मुद्दे पर कि सोचिए, RAHUL GANDHI की नादानी ने उनको फंसा दिया है। एक मनमोहन की सरकार थी, मनमोहन सिंह की सरकार थी, सोनिया गांधी और तमाम लोगों की कोशिश के बाद एक बिल लाया गया। कैबिनेट में यह बिल था कि जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, इसको इस, इस आदेश को संविधान संसद में रद्द कर दिया जाए, उससे पहले एक अध्यादेश लाया जाए। अन्ना का आंदोलन चल रहा था, सो कॉल्ड अन्ना आंदोलन, अरविंद केजरीवाल जैसे लोग थे, RAHUL GANDHI के कुछ सलाहकार भी ऐसे ही थे, कपिल सिब्बल टाइप के, जयराम रमेश, कपिल सिब्बल। इन लोगों के कहने पर रा-, RAHUL GANDHI ने कैबिनेट का वो अध्यादेश फाड़ दिया। नतीजा ये हुआ कि laluyadav राजनीति से बाहर हो गए। मैं फिर कह रहा हूं, उसी जाल में आज RAHUL GANDHI फंस गए हैं। 2 साल की सजा हो गई है, 6 साल चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। पहले लोअर कोर्ट, फिर हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया। आप चिल्ला रहे हैं, बिलबिला रहे हैं कि कोर्ट दबाव में है, सरकार के कब्जे में है। इस तरह के आरोप कांग्रेस के दौर में भी लगते रहे। मैं फिर कह रहा हूं, कोई ऐसा काम बीजेपी नहीं कर रही है जो कांग्रेस ने नहीं किया है। कांग्रेस के सारे रास्ते जो दिखाए रास्ते हैं, जो बनाए रास्ते हैं, उसी पर तो चल रही है बीजेपी। पहले जाति देखकर इनकम टैक्स ईडी की कार्रवाई होती थी, अब पार्टी देखकर हो रही है। पहले पत्रकारों के साथ इससे भी ज्यादा बदसलूकी होती थी, अब तो कम से कम नरेंद्र मोदी के खिलाफ लोग आर्टिकल लिख ले रहे हैं, हम जैसे लोग बोल पा रहे हैं डिजिटल मीडिया की वजह से। अब ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट जाएगा, जहां चीफ जस्टिस सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ हैं। देखते हैं वहां क्या होता है। लेकिन ये कानून बहुत खतरनाक है। ये कानून इतना खतरनाक है कि इसके सबसे ज्यादा शिकार एससी एसटी ओबीसी और अल्पसंख्यक समाज के लोग होंगे, और अब तक हो चुके हैं। आप देख लीजिए किनकी किनकी सदस्यता गई है और वो लोग किस कम्युनिटी के लोग हैं। RAHUL GANDHI ने अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार लिया है और इसको कुछ नहीं कह सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, मेरी RAHUL GANDHI से पूरी सहानुभूति है, लेकिन ये कुआं खुद RAHUL GANDHI ने खोदा था जिसमें वो ढब से गिर गए हैं। और वो तो laluyadav की नेक नियति कहिए कि वो आज भी कांग्रेस के साथ मजबूती से खड़े हैं।
इस देश में कांग्रेस बीजेपी को कोई हरा सकता है तो वो बहुजन, एससी एसटी ओबीसी अल्पसंख्यक समाज के लोग। laluyadav ने एक विपक्ष की बैठक में कहा था कि राहुल जी आप दुल्हा बनिए, हम आपका बारात चलेंगे। तमाम मीडिया ने नीतीश के खिलाफ लालू को भड़काने की कोशिश की कि लालू जी ने RAHUL GANDHI को स्वीकृति दे दी है, ये वो। आज उसके बाद laluyadav ने एक और बड़ी बात कही है कि बगैर शादी किए हुए प्रधानमंत्री आवास में रहना शुभ नहीं होगा, शादीशुदा लोगों को ही प्रधानमंत्री बनना चाहिए। उनका कहना है फैमिली मैन, जिसने परिवार चलाया हो, बच्चे पाले हो, जो अपने परिवार का दर्द जानता हो, जिसको कहते हैं देहात में आटा चावल का भाव मालूम हो, मतलब नून तेल की, नून, नून मतलब होता है सॉल्ट, हमारे यहाँ नून बोलते हैं उसको, तेल मतलब मस्टर्ड ऑयल। हमारे यहाँ कहावत है कि दूसरे का दर्द वही समझेगा जिसको नून तेल का भाव पता हो, मतलब जिसने अपना परिवार चलाया हो, सब्जी तेल नमक दूध खरीदा हो, बच्चे पाले हों। अमेरिका में एक कहावत है कि वहाँ एक प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के तौर पे, प्रधानमंत्री नहीं होता है, राष्ट्रपति के तौर पे उस कैंडिडेट को ज़्यादा सम्मान मिलता है जिसको फैमिली मैन कहा जाता है। तो laluyadav ने वही बात कही है कि, अ, संसद, अ, लोग, अ, प्रधानमंत्री आवास में कोई ऐसा आदमी हो जिसको कम से कम परिवार चलाने का अनुभव हो, ताकि वो गरीबों की मदद समझ पाएगा। बिना शादी वाला जाएंगे, उन्होंने इस तरह से नहीं कहा है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री को, आ, आ, पत्नी के साथ रहना चाहिए, जबकि नरेंद्र मोदी की शादी हो चुकी है। तो गुजरात हाई कोर्ट का ये फैसला आ चुका है, उन्होंने याचिका खारिज कर दी है। अब सुप्रीम कोर्ट का रास्ता बचता है। अब एकमात्र विकल्प है कांग्रेस के पास कि सुप्रीम कोर्ट से क्या होता है। लेकिन सोचिए, इसका कॉम्प्लिकेशन सोचिए कि मात्र एक सीट को एक आदमी को सजा देकर सरकार गिराई जा सकती है। मतलब लोअर कोर्ट का एक जज चाहे तो प्रधानमंत्री को नाप दे, और तब तक आप इंतजार भी नहीं करना होगा। दो साल की सजा हुई और आपको इस्तीफा देना पड़ेगा, आपकी सदस्यता चली जाएगी, आप सुप्रीम कोर्ट तक नहीं पहुंच पाएंगे। जबकि इस देश में अगर आप मर्डरर हैं, रेप के दोषी हैं, लोअर कोर्ट से दोषी हैं, तो आपके पास मौका है हाई कोर्ट जाने का, सुप्रीम कोर्ट जाने का। कई सारे मामले में लोअर कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने बदला है, हाई कोर्ट ने बदला है। कई सारे मामले में लोअर कोर्ट से जो आरोपी बरी हो जाते हैं उनको हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने सजा दी है। इसलिए बाबा साहेब का संविधान चेक एंड बैलेंस की बात करता है। लेकिन laluyadav से नफरत के नाम पर एक ऐसा कानून आ गया। सोचिए एससी एसटी एक्ट का कानून कहां से आया था? आप सोचिए एससी एसटी एक्ट कानून है तब भी आज आपके मुंह पर पेशाब कर दिया जाता है। मैं इसीलिए कह रहा हूं ये चेक एंड बैलेंस है और RAHUL GANDHI अपनी गलतफहमी में फंस गए। ये अध्यादेश आ जाता तो ये मामला ही खत्म हो जाता। मुझे लगता है कि कोलेजियम कोलेजियम सिस्टम और इस अध्याय इस सुप्रीम कोर्ट के के आदेश को भी पलटने की ज़रूरत है और ये पलटा जा सकता है संसद में कानून बनाकर, क्योंकि भारत में संसद सर्वोपरि है। और ये जो मामला है, नहीं तो कल कोई प्रधानमंत्री को नाप देगा। आप जुडिशियल सिस्टम में कौन लोग बैठे हैं आप पता है। कल कोई सबसे ज़्यादा खतरा है कि कल कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान या अल्पसंख्यक समाज का प्रधानमंत्री हो जाए, कोई लोअर कोर्ट का जज उसको सजा सुना दे दो साल का और उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट तक वो लड़ाई जाएगी, उससे पहले उनको इस्तीफा देना है, उनकी सदस्यता चली जाएगी, छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते हैं वो। इतना भयानक आदेश है ये, और उसी के शिकार खुद RAHUL GANDHI हैं। जिस गड्ढे को उन्होंने खोदा था उसी गड्ढे में गिर गए हैं। आज कांग्रेस एक साथ है, एक मुश्त है, आप लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन सच्चाई बोलनी पड़ती है, यही सच है। RAHUL GANDHI उस गड्ढे में गिरे हैं जिस गड्ढे को उन्होंने laluyadav के लिए खोदा था। लेकिन laluyadav की नेक नीति और ईमानदारी कहिए कि वो आज भी कांग्रेस के साथ डटे हुए हैं और उन्होंने कहा है कि 2024 में मोदी जी नहीं आएंगे। लेकिन इससे ज़्यादा आईपी सिंह ने कहा है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक भाषण दिया कि मैं वो मोदी हूं जो किसी से डरता नहीं हूं। आईपी सिंह समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा है कि 2024 आने दो और इनको सत्ता से बाहर जाने दो, गुजरात के दो लोग न विदेश भाग जाए तो मेरा नाम नहीं। मैं पूरा पूरा ट्वीट भी बताऊंगा। तो लगातार विपक्ष के नेता बोलने लगे हैं। laluyadav ने कहा था कि जिस तरह से अत्याचार हो रहा है विरोधी दलों पर, विपक्षी जनता पर, विपक्षी नेताओं पर, अगर 2024 के में ये सत्ता से बाहर हो गए तो क्या होगा। आईपी सिंह ने दो कदम आगे जाकर कहा है, कहिए तो मैं वो पूरा ट्वीट पढ़ के सुना दूं। तो RAHUL GANDHI के बहाने ही सही तमाम लोग जो हैं वो अपने राजनीतिक, अ, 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 जो, अ, पॉलिटिकल वेंडेटा है उसको लेकर बात कर रहे हैं। आईपी सिंह ने जो कहा है, मैं चाहता हूं कि वो ट्वीट करके बता दूं। सोशलिस्ट लीडर है, एक्स मिनिस्टर है फ्रॉम आजमगढ़, और इन्होंने कहा है जो लगातार जो कहा है वो मैं चाहता हूं कि आपको वो सुना दूं कि किस तरह से उन्होंने एक बड़ी बात कही है। कुर्सी से हट जाने दो, फिर पता चलेगा कि जेल जाने का डर क्या होता है। दोनों गुजराती साहूकार यदि देश छोड़कर न भाग जाएं, जाएं मां भगवती की कसम मैं राजनीति छोड़ दूंगा। मैं साहूकार सबसे यहां सहमत नहीं हूं। बड़े बड़े ज्ञान सत्ता में बैठकर ही दिए जाते हैं। मुझे पता है सीबीआई के डर से अमित शाह जी 46 दिन किसके घर पर छुपे बैठे थे। मंत्री रहे हैं तो पता है, जो डर जाए वह मोदी नहीं है।
तो ये बड़ा सवाल है जो सोशल मीडिया पर आज वायरल है और इसलिए मैं कह रहा हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। क्या लगता है आप लोगों को, क्या RAHUL GANDHI को सुप्रीम कोर्ट से वो बरी हो जाएंगे? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। laluyadav नहीं हो पाए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।